तो आखिरकार इस सेंचुरी से हिंदी सिनेमा की सबसे बड़ी हिट फिल्म के सीक्वल का ट्रेलर रिलीज कर दिया गया है। फिल्म के अनाउंसमेंट से ट्रेलर तक गदर टू रिलेटेड जितनी भी चीज़ें सामने आई हैं सब बेनिफिशियल डायरेक्शन में ले जा रही हैं। इसको कुछ भी हार्मफुल या निगेटिव नहीं दिखा, सब कुछ सही डायरेक्शन में गया है। If not for everyone then at least इस फिल्म की टारगेटेड ऑडियंस के हिसाब से देखे तो ट्रेलर अपने हाइप पे पूरी तरह खरा उतरते हुए अपनी ऑडियंस के लिए प्योर मास इंटरटेनमेंट सर्व करने का सिग्नल देता है। उत्कर्ष शर्मा इस जीते जब एलिवेशन देता है अपने पापा तारा सिंह के लिए, फिर अगले ही फ्रेम में सनी देओल का लाहौर रीजन पे कदम रखना और मास बैकग्राउंड के साथ हथौड़ा लेके वॉर करना हिंदी बेल्ट के सिंगल स्क्रीन के थिएटर को स्टेडियम में कन्वर्ट कर देगा। सबसे बेस्ट क्लिप था जब सनी देओल एक हैंडपंप पे नजर डालते हैं। ये एकदम से आउट ऑफ सिलेबस ग्लिम्प्स था, सारे इमोशंस, पुरानी यादें सब कुछ सामने आ जाती हैं। ये एक फ्रेम ही सिनेमा इरप्ट करने की ताकत और गारंटी रखता है। बस थोड़ा ये डर है कि सब कुछ लार्जर देन लाइफ दिखाने के चक्कर में ओवर द टॉप जाके एक और सत्यमेव जयते टू ना निकल जाए गदर टू। इस तीन मिनट के ट्रेलर को बहुत ही स्मार्टली एडिट किया है, एक्शन, डायलॉग्स, इमोशंस और सबसे ज़्यादा कनेक्ट करने वाले नॉस्टैल्जिक रिक्रिएशंस को भी शामिल करके। वही बाईस साल पुराना तारा सिंह देखने को मिलता है, same energy same intense. Teaser ने जो एलिमेंट मिस किया था वो ट्रेलर में मौजूद है। सनी देओल की मस्कुलिन आवाज़ में मास डायलॉग डिलीवरी, पर डायलॉग राइटिंग बहुत ही ऑर्डिनरी है। एक लीजेंडरी फिल्म का सीक्वल जिसने ये डायलॉग्स लिखे हैं उससे तो बेटर राइटर डिजर्व करता था। एक्टर्स में सनी देओल के अलावा कोई भी इंप्रेसिव नहीं है। मनीष वधवा इस फिल्म के मेन विलन है, बट वो सबसे वीक लिंक नजर आते हैं। विलन जब स्ट्रांग होता है, हीरोइज्म तभी देखने में मजा आता है। जो कठोरता और strong screen presence Amrish Puri ji के कैरेक्टर में थी ओरिजिनल फिल्म में, उसका दस परसेंट भी नहीं है इस कैरेक्टर में। मनीष के कई सीन है ट्रेलर में, पर इम्पैक्ट बिग जीरो। अमीषा पटेल के फेस पे इतना हैवी मेकअप डाला है कि पुरानी शकीला की सिंप्लिसिटी और चार्म देखने को नहीं मिलती है। जब सत्रह साल का लीप ले ही रही है फिल्म और दोनों फिल्मों के बीच में बाईस साल का गैप आ चुका है, तो क्यों उनको ज़्यादा यंग दिखाने का ट्राई करना। उत्कर्ष शर्मा एक्शन सीन्स पे ठीक लगता है, पर उसके डायलॉग डिलीवरी करने का स्टाइल माइनस पॉइंट है। मे बी मेट्रो ऑडियंस और नई जनरेशन को ये ट्रेलर पसंद ना आए, आउटडेटेड लगे, क्योंकि आज लोगों ने कई डिफरेंट सिनेमा को एक्सप्लोर कर लिया है, पर हमारा सिर्फ अपनी टेस्ट के बेसिस पे इसको ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करना सही नहीं होगा। फिर अगर हमने के जी एफ बड़ी स्क्रीन पर एंजॉय करी है तो इसको आउटराइट रिजेक्शन क्यों देना। गदर टू कोई अपनी टारगेटेड ऑडियंस है जो इसको पूरे दिल से सेलिब्रेट करेगी। ये प्योरली हिंदी बेल्ट की ऑडियंस के लिए, इसीलिए अर्बन ऑडियंस को ज़्यादा ध्यान में रखा भी नहीं गया फिल्म को बनाते टाइम। इतना तो आप और मैं भी जानते हैं कि गदर टू ओरिजिनल गदर के लेवल की नहीं बनी होगी, पर अगर उसकी पचास परसेंट भी बनी है तो ये सुनामी ला देगी नॉर्थर्न स्टेट्स में बॉक्स ऑफिस पे। Gadar was an all time blockbuster and it has created huge goodwill और sequel factor big time work करेगा गदर टू के फेवर में। ग्राउंड लेवल पे फिल्म का बज़ है, हाइप है, बस इमोशंस वर्क करना है। ट्रेलर देख के कुछ ऐसा भी फील होता है कि मेकर्स ने तारा सिंह के कैरेक्टर्स को बस यूज़ किया है पिक्चर की रीच बढ़ाने के लिए। फिल्म में अनिल शर्मा ने अपने सन उत्कर्ष शर्मा को ज़्यादा स्क्रीन टाइम दिया, जो रिलीज़ के बाद बैकफायर भी कर सकता है अगर ऐसा हुआ तो। सनी देओल को सिर्फ एक्सटेंडेड रोल में ना रखा हो तो बढ़िया है, सिर्फ नॉस्टैल्जिया देकर अगर कैश करना चाहते हैं मेकर्स तो ये बहुत गलत बात है और ये बहुत बुरा भी होगा फिल्म के लिए रिलीज़ के बाद। आपकी फिल्म से क्या उम्मीद है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चलिए, आपका टाइम देने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।